हेलो गाइज, आज की जो वीडियो है वो Delhi University part time foreign language course के ऊपर है। सबसे पहले मैं यहाँ बात करूँगा कि डिफरेंस क्या होता है पार्ट टाइम कोर्स में और फुल टाइम लैंग्वेज कोर्स में। ये काफ़ी बच्चों के अंदर सवाल है, जैसे काफ़ी स्टूडेंट्स बीए ऑनर्स फ्रेंच करना चाहते हैं तो वो पूछ रहे हैं कि हम बीए ऑनर्स फ्रेंच करें या सर्टिफिकेट कोर्स इन फ्रेंच करें, तो इनमें डिफरेंस क्या है और डिप्लोमा और एडवांस डिप्लोमा होता कैसे। काफ़ी स्टूडेंट्स के मन में ये सवाल भी है कि क्या हम डायरेक्ट डिप्लोमा कर सकते हैं, क्या हम डायरेक्ट एडवांस डिप्लोमा कर सकते हैं। ये सारे सवाल का जवाब मैं यहाँ पे देने वाला हूँ, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पे काफ़ी बच्चों के मन में सवाल है कि कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जहाँ पे part time foreign language course करवाई जाती है डीयू के अंदर। मैं सिर्फ यहाँ पे Delhi University की ही बात कर रहा हूँ, ठीक है। काफ़ी सारे कॉलेज हैं, बीस प्लस बीस से ऊपर ही कॉलेज हैं वैसे, ठीक है। अब यहाँ पे Eligibility Criteria क्या रहता है सभी, सभी कोर्सेज़ का, जो सर्टिफिकेट हो गया, डिप्लोमा हो गया, एडवांस डिप्लोमा हो गया, Eligibility Criteria तीनों का अलग-अलग है। और डॉक्यूमेंट कौन कौन से रिक्वायर होते हैं at the time of admission, तो आप लोग इस डॉक्यूमेंट को तैयार रखना अगर आपको part time foreign language course में एडमिशन लेना है, ठीक है। और यहाँ पे है लैंग्वेज कोर्स की फ़ीस कितनी होती है अप्रोक्स मैं यहाँ बताऊँगा, क्योंकि ये डिपेंड करता है हर कॉलेज पर। और यहाँ पे छठा है एडमिशन प्रोसेस प्रोसीजर क्या है, कैसे किस तरीके से हमें क्या क्या चीज़ें स्टेप बाय स्टेप में बताऊँगा, होता कैसे है, और Admission Start कब होंगे और Cut off क्या रहती है बेसिकली, और ये difference between part time and full time language course. तो सबसे पहले यहाँ पे जो बात लिखी है ये पार्ट टाइम है और ये है फुल टाइम। पार्ट टाइम में मैं थोड़ा दूसरा कर लेता हूँ यहाँ पे, हाँ तो यहाँ पे देखो मैं सबसे पहले बता दूँ, पार्ट टाइम में आपकी जो है वीकली क्लासेस लगती हैं, ठीक है। हाँ देखो चलो, पार्ट टाइम में यहाँ पे आपकी वीकली क्लासेस लगती है, फुल टाइम में आपकी रेगुलर क्लास लगती है। Regular class in the sense Monday to Friday, किसी किसी कॉलेज में मंडे टू सैटरडे भी चलता है, ठीक है। फुल टाइम कोर्स अगर आप बीए ऑनर्स फ्रेंच करना चाहते हो, बीए ऑनर्स का कोर्स करना चाहते हो, फ्रेंच, जर्मन, काफ़ी सारी लैंग्वेज कोर्स भी होती है, बीए ऑनर्स उर्दू भी होती है, बीए ऑनर्स संस्कृत भी होती है, बीए ऑनर्स हिंदी भी होती है, ठीक है। तो ये सारे कोर्सेज रेगुलर के अंदर आते हैं जो बीए ऑनर्स के हैं। वीकली क्लासेस जो लगती है वो पार्ट टाइम में लगती हैं, एक दो घंटे क्लास लगती है। यहाँ पे जब आप लोगों को टाइम भी बता रखा है, एक one to two hour classes होती हैं, ठीक है। एक से दो घंटे, इससे ज़्यादा क्लास नहीं लगती है, ठीक है। और ये वीकली क्लासेज होती है, किसी किसी कॉलेज में सैटरडे संडे को होती है, किसी किसी कॉलेज में हफ्ते में तीन दिन क्लास लगती है, ठीक है, और एक से दो घंटे क्लास लगती है। लेकिन रेगुलर कोर्स में क्या होता है, अगर आप बीए ऑनर्स जर्मन करना चाहते हो, बीए ऑनर्स फ्रेंच करना चाहते हो, तो यहाँ पे मंडे टू सैटरडे या मंडे टू फ्राइडे तो क्लास लगेगी डेली। और यहाँ पे एक चीज़ है, यहाँ पे जो आपकी क्लास होती है वो पाँच से लेके आठ घंटे तक क्लास होती है, क्योंकि काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स होते हैं इसमें, ठीक है। अब यहाँ पे जब आप तीसरा है आफ्टर कंप्लीटिंग द कोर्स, अगर आप इस कोर्स को कंप्लीट करना चाहते हो, part time foreign language course को कंप्लीट कर लेते हो, इसके बाद आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर आप सर्टिफिकेट के अंदर एनरोल होते हो, डिप्लोमा के अंदर एनरोल होते हो तो डिप्लोमा मिलेगा, अदरवाइज एडवांस डिप्लोमा के अंदर एनरोल होते हो तो एडवांस डिप्लोमा आपको मिलता है, ठीक है। अब लेकिन यहाँ पे अगर आप फुल टाइम की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक डिग्री मिल जाती है, क्योंकि यहाँ अगर आप बी ए ऑनर्स फ्रेंच करोगे तो ये आपका एक डिग्री कोर्स है, तो आपको एक डिग्री दे दी जाती है, ठीक है। ड्यूरेशन क्या रहती है कोर्स की? कोर्स की ड्यूरेशन एक साल लेती है तीनों। देखो सबसे पहले आपको सर्टिफिकेट करना होता है जिसकी ड्यूरेशन एक साल होती है, उसके बाद फिर आपको डिप्लोमा के अंदर अप्लाई करना होता है, फिर उसकी कोर्स है ड्यूरेशन एक साल होती है, एडवांस डिप्लोमा करोगे फिर उसकी कोर्स की फीस, ओ सॉरी कोर्स की ड्यूरेशन एक साल है। अब एक चीज़ मैं बता दूं, काफ़ी बच्चों के मन में ये सवाल है कि क्या हम डायरेक्ट डिप्लोमा कर सकते हैं? ये आप डायरेक्ट डिप्लोमा नहीं कर सकते, ये मैं बता रहा हूँ, नहीं कर सकते डायरेक्ट डिप्लोमा। सबसे पहले आपको सर्टिफिकेट ही चाहिए, उसके बाद डिप्लोमा करोगे, उसके बाद एडवांस डिप्लोमा, बीच में आप छोड़ भी कर छोड़ भी सकते हो। Eligibility Criteria में मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा, so don't worry, video skip कर सकते हो अगर आपको Eligibility Criteria स्पेशली देखना है, ठीक है। अब यहाँ पे बी ऑनर्स फ्रेंच करोगे, बी ऑनर्स जर्मन करोगे, उर्दू करोगे, संस्कृत करोगे, बी ए ऑनर्स करोगे बेसिकली, तो यहाँ पे जो कोर्स की ड्यूरेशन होने वाली है वो थ्री टू फोर ईयर होने वाली है। क्योंकि अब देखो आप लोगों को मैं बता दूँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर न्यू एजुकेशन पॉलिसी इंप्लीमेंट हुई है। इसके अंदर क्या था बेसिकली एन ई पी जो लागू हुई है, इसके बाद जो है सभी यूनिवर्सिटी में जो आपकी डिग्री कोर्स है, जो बी ए ऑनर्स के कोर्सेज हैं या बी एस सी के हैं या बी कॉम हैं, इस कोर्स की ड्यूरेशन जो है तीन साल से बढ़ा बढ़ाकर चार साल कर दी गई है। वैसे डी यू के अंदर एक ऑप्शन भी है कि आप तीन साल की डिग्री ऑप्ट कर सकते हो या चार साल की, ये आपके ऊपर चॉइस है, आप तीन साल का भी कर सकते हो, चार साल का भी कर सकते हो। बेनिफिट आपको दोनों में होगा। चार साल का करोगे तो चार साल में आपको एक और बेनिफिट होगा। बेनिफिट के ऊपर मैंने पर्टिकुलर वीडियो बना रखी है, तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि अगर तीन ईयर, थ्री ईयर और फोर ईयर की ग्रेजुएशन में क्या बेनिफिट होगा, ठीक है। अब यहाँ पे कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जो part time foreign language course करवाते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा दूँ यहाँ पे कौन-कौन से कॉलेज हैं जो part time foreign language course करवाते हैं। तो यहाँ पे मैं बता दूँ part time foreign language course है, भारती कॉलेज आपको करवाता है, दौलत राम कॉलेज, ये दोनों वुमेन कॉलेज है, गर्ल्स कॉलेज है। Hansraj college, Hansraj college coed college है, गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों अप्लाई कर सकते हैं। कालिंदी कॉलेज ये गर्ल्स कॉलेज है, ठीक है। केशव महाविद्यालय हो गया आपका, लक्ष्मीबाई कॉलेज ये भी गर्ल्स कॉलेज है, माता सुंदरी कॉलेज ये भी गर्ल्स कॉलेज है, मिरांडा हाउस ये भी गर्ल्स कॉलेज है, रामजस कॉलेज कोएड कॉलेज है, बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों के लिए। सत्यवती कॉलेज ये भी कोएड कॉलेज है, ठीक है। श्यामलाल कॉलेज कोएड कॉलेज है ये, H G T B Khalsa college coed college है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी कॉलेज ये वुमेन कॉलेज है, ठीक है। मैं आप लोगों को बता दूं यहाँ पे इन्होंने बता भी रखा है कि जैसे भारती कॉलेज के अंदर कौन-कौन से कोर्सेज हैं, जैसे सर्टिफिकेट, डिप्लोमा, एडवांस डिप्लोमा, ये तीनों चीज़ें करवाई जाती है फ्रेंच एंड जर्मन में, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने कोर्स ऑफर भी मैंने लिख रखा है, यहाँ पे कौन-कौन से कोर्स हैं इन कॉलेजेस के अंदर। शिवाजी कॉलेज भी है यहाँ पे आपका, जहाँ पे सिर्फ जर्मन लैंग्वेज करवाई जाती है, ठीक है। और यहाँ पे Shri Guru Gobind Singh college of commerce, काफ़ी अच्छा कॉलेज कॉलेज है ये बेसिकली। और सेंट स्टीफन कॉलेज, ये कोएड कॉलेज है, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। Shri Guru Gobind Singh college of commerce ये भी कोएड है, ठीक है। अब साउथ कैंपस के कुछ कॉलेज है, जैसे आचार्य नरेंद्र देव कॉलेज, ये भी कोएड है। कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज़, देखो कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज़ जो है इसे अब डिसकंटिन्यू कर दिया।
ठीक है। अब यहाँ पे Language Course नहीं होती है। 2022 के जो एडमिशन हुए कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज़ में एडमिशन नहीं हुए part time foreign language course के, ठीक है। तो मैं भी शायद इस कोर्स को डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। अगर 2023 में होगा एडमिशन तो मैं आप लोगों को बता दूंगा, लेकिन 2022 में एडमिशन नहीं हुए क्योंकि मैं डेली कॉलेज वेबसाइट चेकआउट करता हूँ और उस टाइम पे मैंने एडमिशन की वीडियो भी बना रखी है काफ़ी सारी, तो आप चेकआउट कर सकते हो। दीनदयाल उपाध्याय कॉलेज है, ठीक है, यहाँ पे Delhi college of arts and commerce हो गया और गार्गी कॉलेज हो गया, वुमेन कॉलेज है, जीसस एंड मैरी कॉलेज ये भी वुमेन कॉलेज है, कमला नेहरू कॉलेज वुमेन कॉलेज है ये, मैत्री कॉलेज ये भी वुमेन कॉलेज है, श्री वेंकटेश्वरा ये कोएड कॉलेज है। श्री वेंकटेश्वरा में यहाँ पे डिप्लोमा हो गया, सर्टिफिकेट यहाँ पे करवाया जाता है डिप्लोमा इन जर्मन में, certificate in French, certificate in Spanish. Basically एक और लैंग्वेज ऐड हुई है यहाँ पे, चाइनीज़, चाइनीज़ लैंग्वेज भी ऐड हुई है श्री वेंकटेश्वरा के अंदर, ठीक है। चाइनीज़ लैंग्वेज के अंदर एडमिशन हुए थे 2022 में। तो इतने सारे कॉलेजेस हैं यहाँ पे। अब मैं यहाँ बात करता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कोई बहुत खास रूल नहीं होता है। बेसिकली मैं आप लोगों को बता दूँ, सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो, देखो सबसे पहले आ-, आप लोग क्लास ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए, ठीक है। देखो एक चीज़ मैं बता दूँ, आप लोग क्लास ट्वेल्थ पास आउट हो और एटलीस्ट कम से कम 45% आपका होना चाहिए नंबर क्लास ट्वेल्थ में। वैसे मैं बता दूं ये डिपेंड करता है, यहाँ पे मैंने एक और चीज़ लिखी है, 50 to 55% marks depend on college. Basically क्या होता है, कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो मैंने ऊपर आपको लिस्ट प्रोवाइड कर रखी है, इनका भी अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आता है। एलिजिबिलिटी में कोई ज़्यादा चेंज नहीं होता, बस वो क्या करते हैं मार्क्स की रिक्वायरमेंट थोड़ा ज़्यादा कर देते हैं। वो कहते हैं या तो 50% होनी चाहिए क्लास ट्वेल्थ में या 55% क्लास ट्वेल्थ में होनी चाहिए, तो वो इतना बोलते हैं। लेकिन मैं आप लोगों से कहूँगा आपके कम से कम क्लास ट्वेल्थ में 55% बनाकर चलना, ठीक है। वैसे यहाँ पे 45% जो लिखा हुआ है ये आपकी डिपार्टमेंट ऑफ रोमन स्टडीज़ के वहाँ से वेबसाइट से मैंने ली है, ठीक है। और यहाँ पे admission will be made in order of merit base, ठीक है। Degree certificate in each of following. देखो यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जो आपका एडमिशन होता है मेरिट बेस पर होता है सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर। ध्यान से सुनो, सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर मेरिट बेस पर एडमिशन होता है, ठीक है। आपके क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स पर, जो आपकी क्लास ट्वेल्थ के नंबर आए हैं उसके भी आप पर एडमिशन होगा, आप अप्लाई करोगे। उसके बाद जो है मेरिट आती है कि अगर आपकी क्लास ट्वेल्थ में 99% है, 90% है, 75% है, 62% है, तो आप, आपका एडमिशन हो जाएगा। वहाँ पे नेम मेंशन हुए थे, मैं अभी आपको आगे बताऊँगा Admission Procedure में, ठीक है। फिर यहाँ पे अगर ग्रेजुएट कैंडिडेट, अगर आप देखो फाइनली, अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो अभी, तो अभी यहाँ पे आप क्लास ट्वेल्थ बेस ही माने जाओगे। लेकिन अगर आप ग्रेजुएट हो चुके हो किसी भी कॉलेज से, किसी भी यूनिवर्सिटी से, अगर आप ग्रेजुएट हो, आपके पास रिजल्ट आ गया है, तो आप ग्रेजुएट बेस पर अप्लाई कर सकते हो सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर, फ्रेंच, जर्मन, स्पेनिश जितनी भी लैंग्वेज है, ठीक है। और पोस्ट ग्रेजुएट हो गया तो आप पोस्ट, पोस्ट ग्रेजुएट के बिहाफ पे, लेकिन आपका पूरा हो जाना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ डिप्लोमा कोर्स के अंदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है। डिप्लोमा कोर्स के अंदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये होता है कि सबसे पहले आप लोग जो है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली यानी DU से सर्टिफिकेट कोर्स पास आउट होने चाहिए।
ये चीज़ ध्यान रखो। डीयू अगर आप देखो माता सुंदरी कॉलेज में एडमिशन था आपका, तो ये भी डीयू के अंदर है। मतलब डीयू के जितने कॉलेजेस हैं, अगर आप वहाँ से part time foreign language course करते हो, जो मैंने ऊपर लिस्ट प्रोवाइड कर रखी है, उन कॉलेज से अगर आप सर्टिफिकेट कोर्स करते हो तो आप लोगों को यहाँ पे एडमिशन हो जाएगा डिप्लोमा कोर्स के अंदर मेरिट बेस पर। सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर आप लाए लेकर आ गए, मान लो मैं मान लेता हूँ सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर आपके नंबर है 75% आपने अचीव करा सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर, certificate course in French language में। फिर आपको यहाँ पे डिप्लोमा कोर्स के अंदर अप्लाई करना है। आप डीयू से पास आउट हैं, आपने हंसराज कॉलेज से करा, हंसराज कॉलेज डीयू का ही है, और वहाँ से पास आउट आप 75% से हुए इन फ्रेंच लैंग्वेज में, तब आपका जो है मेरिट बेस पर एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। एक और चीज़ मैं बता दूँ, कुछ कॉलेज ऐसे हैं, ये डिपेंड करता है हर कॉलेज का, ठीक है। कुछ कॉलेज ऐसे हैं जो प्योरली एंट्रेंस टेस्ट लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर कॉलेज क्या करते हैं ड्यू के डिप्लोमा कोर्स के अंदर या एडवांस डिप्लोमा कोर्स के अंदर अगर आप ड्यू से पास आउट होते हो तो मेरिट बेस पर आपका एडमिशन हो जाता है। लेकिन जो अदर अदर मतलब क्या नाम है रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास आउट होते हैं, सर्टिफिकेट कोर्स करते हैं, किसी इंस्टीट्यूट से कर रहे हैं, प्राइवेट कॉलेज से कर रहे हैं, तो यहाँ पे अगर आप डिप्लोमा कोर्स के अंदर अप्लाई कर रहे हो तो आपको एंट्रेंस के अंदर बैठना होता है, ठीक है। यहाँ मैंने लिख भी रखा है admission will be made strictly in order of merit and entrance. तो मेरिट तो देखो ड्यू वाले बच्चों के लिए होती है बेसिकली, ये बेनिफिट होता है अगर आप ड्यू से सर्टिफिकेट कोर्स करते हो। एंट्रेंस जो है बेसिकली उन बच्चों के लिए है जो ड्यू से पास आउट नहीं होते, जो अदर मतलब फॉर एग्जांपल इंस्टीट्यूट से सर्टिफिकेट कोर्स कर कर आए हैं, उनके लिए एंट्रेंस होता है। वैसे ड्यू वाले बच्चे भी एंट्रेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं और कुछ कॉलेज जो है बेसिकली एंट्रेंस ही लेते हैं, ठीक है। और candidate who have obtain their certificate in the language from any other institution और वन ईयर और more before the year of admission shall be required to appear in admission test. देखो मैंने बताया ना, एंट्रेंस के लिए आपको अपीयर होना पड़ता है अगर आप ड्यू से नहीं करा, अगर आपने सर्टिफिकेट कोर्स, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है। एडवांस डिप्लोमा के अंदर क्या आपको, एडवांस डिप्लोमा के अंदर भी यही खासियत है, सेम चीज़ जो मैंने बताई है कि आप लोग क्या है डिप्लोमा कोर्स के अंदर ड्यू से पास आउट होने चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का एडमिशन जो है मेरिट बेस पर होता है कुछ कॉलेजेस के अंदर। फिर यहाँ पे आप लोग चाहो तो एंट्रेंस के अंदर भी बैठ सकते हो। लेकिन अगर आप ड्यू से पास आउट, आपने डिप्लोमा जो करा है सर्टिफिकेट मतलब डिप्लोमा इन फ्रेंच लैंग्वेज आपने किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से करा या फिर कोई गवर्नमेंट बॉडी थी लेकिन ड्यू की नहीं है वो, ठीक है। अब वहाँ से अगर आप पास आउट होकर आए हो डिप्लोमा के अंदर, तो एडवांस डिप्लोमा के अंदर अप्लाई करने के लिए आपको एडमिशन टेस्ट देना होगा, यानी एंट्रेंस टेस्ट देना होगा, यहाँ लिखा है साफ तौर पे। और अगर आपने ड्यू से पास आउट हुए हो, फॉर एग्जांपल दो हज़ार आप तेईस में एडमिशन लोगे तो 2021 में आप लोग पास आउट हो गए थे, अब आपको 2023 में एडमिशन लेना है, एक साल का गैप हो गया, तो गैप ईयर स्टूडेंट्स के लिए भी एंट्रेंस होता है, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। अब यहाँ पे मैं ये एक चीज़ बता दूँ जो बच्चों के मन में सवाल है, क्या हम डायरेक्ट डिप्लोमा कर सकते हैं, क्या हम डायरेक्ट एडवांस डिप्लोमा कर सकते हैं आफ्टर ट्वेल्थ? इसका जवाब है नो।
सबसे पहले फर्स्ट स्टेप होता है सर्टिफिकेट कोर्स, एक साल का होता है। काफ़ी स्टूडेंट्स एक साल बाद डिप्लोमा को कंटिन्यू नहीं करते हैं, एडमिशन नहीं लेते हैं, तो आपको सर्टिफिकेट कोर्स दे दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद जब आपका सर्टिफिकेट रिजल्ट आता है सर्टिफिकेट कोर्स का, उसके बाद फिर आपको डिप्लोमा के लिए अप्लाई करना होता है। चाहे तो आप करो चाहे तो आप ना करो, आपको सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा ड्यू की तरफ से, ठीक है। यहाँ पे जब आपका डिप्लोमा हो जाएगा, आप फिर वही सेम चीज़ आएगी, आप करना चाहते हो तो एडवांस डिप्लोमा कंटिन्यू करो, अदरवाइज़ आपको डिप्लोमा का सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा। आपको सर्टिफिकेट करो या ना करो, आपको सर्टिफिकेट उसी दिन दे दिया जाएगा जिस दिन रिजल्ट आएगा। उसका मतलब दो से तीन महीने लगते हैं एक ओरिजिनल मार्कशीट बनने में, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो ये पूरी चीज़ होती है। अब यहाँ पे मैंने एक और चीज़ बता रही है, बता रखी है, एंट्रेंस और मेरिट। देखो सर्टिफिकेट कोर्स के लिए बेसिकली जो है मेरिट बेस पर एडमिशन होता है, इसके लिए एंट्रेंस नहीं होता है, ठीक है। अब कुछ चेंज हुए तो मैं बता दूँगा, वैसे एंट्रेंस नहीं होता है, ठीक है। 2023 के उसमें भी एंट्रेंस नहीं होगा, लेकिन डिप्लोमा कोर्स के अंदर एंट्रेंस और मेरिट दोनों होता है। जो बच्चे ड्यू से ही पढ़ रहे हैं, गैप ईयर स्टूडेंट्स है, तो उनके लिए एंट्रेंस होगा, और जो ड्यू से पास आउट होते हैं, कोई गैप ईयर नहीं होता और ड्यू से ही पास आउट है सर्टिफिकेट कोर्स के अंदर, तो उनका मेरिट बेस पे एडमिशन हो जाता है। एडवांस डिप्लोमा के अंदर भी सेम क्राइटेरिया है, एंट्रेंस और मेरिट दोनों भी आप पे एडमिशन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए। देखो सबसे पहले आपका पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होनी चाहिए आपके पास, ये ज़रूर रख लेना आप, ठीक है। यहाँ पे फिर दूसरी चीज़ है, कोई ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं होते। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास, क्लास टेंथ एंड ट्वेल्थ, ये चीज़ ध्यान रखो, ये तो कंपलसरी है, ठीक है। क्योंकि क्लास ट्वेल्थ क्लास टेंथ की मार्कशीट पे जो है आपकी डेट ऑफ बर्थ के लिए लगाई जाती है, और जो क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट होती है वो आपकी मेरिट बेस्ड सिलेक्शन के लिए होती है कि आपके ट्वेल्थ में कितने नंबर आए थे, ठीक है। सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए। लेकिन अब यहाँ पे यूजी एंड पीजी की मार्कशीट मैंने इसलिए लगा रखी है कॉलम में कि अगर आप देखो यूजी पास आउट हो, अगर आपने पास आउट हो, फाइनल ईयर में हो, अभी परस्यू कर रहे हो, तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक आप ग्रेजुएट नहीं होते हो, आप अप्लाई जब ही करोगे ग्रेजुएट बेस पर जब आप फाइनली ग्रेजुएट हो जाओ। अदरवाइज़ आप लोग क्लास ट्वेल्थ के बिहाफ पर ही एडमिशन लोगे, अगर आप सेकेंड ईयर से हो, फर्स्ट ईयर से हो, ठीक है। अब यहाँ पे पीजी बेस पे भी यही होता है, मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूँ, S C, S T, O B C, E W S category. देखो अगर आप किसी रिजर्वेशन कैटेगरी से रखते हो, ताल्लुक़ रखते हो, तो आपका सर्टिफिकेट मतलब सर्टिफिकेट होना चाहिए रिजर्वेशन कैटेगरी का। लेकिन ये चीज़ ध्यान रखनी है, आपका इकतीस मार्च से बाद होना चाहिए, यानी इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस, इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस के बाद आपको उस रिजर्वेशन कैटेगरी जो सर्टिफिकेट होता है आपका, उसे रिन्यू करवाना होता है। आपकी डेट रिन्यू हो जाती है तो रिन्यू करवा लेना आराम से। और अगर आप ड्यू के अंदर एडमिशन लेते हो ना, तब भी वो इकतीस मार्च यानी एक अप्रैल से लेके आपका रिन्यू माँगता है। तो ये आपका बेसिकली रहने वाला है डॉक्यूमेंट प्रोसीजर, ठीक है। कोर्स की फ़ीस क्या है? कोर्स की फ़ीस डिपेंड करती है कॉलेज पर, आठ हज़ार से लेकर तीस हज़ार, depend your college and course, ठीक है। अभी डिपेंड करता है, आप लोग स्पेनिश करना चाहते हो, स्पेनिश की थोड़ी ज़्यादा होती है, आप संस्कृत करो, संस्कृत पार्ट टाइम में करना चाहते हो तो उसकी तो बहुत कम ही फ़ीस होती है।
आप लोग उर्दू करना चाहते हो, उर्दू की भी फ़ीस बहुत कम होती है, अरेबिक की बहुत कम होती है फ़ीस। पार्ट टाइम में अगर आप स्पेनिश करना चाहते हो, फ्रेंच करना चाहते हो, जर्मन करना चाहते हो, तो इनकी फ़ीस जो है ज़्यादा होती है as compare to other languages, ठीक है। अब एक और चीज़ मैं बता दूँ, ये डिपेंड करता है कॉलेज पे। मैं एक एग्जांपल भी देता हूँ आप लोगों को। जैसे अगर आप नॉर्मली हंसराज कॉलेज में करोगे तो फिफ्टीन के फ़ीस होती है, ठीक है, फिफ्टीन के फ़ीस होती है, ज़्यादा नहीं होती, फिफ्टीन के, पंद्रह हज़ार, मतलब पंद्रह हज़ार भी बहुत है एक साल के हिसाब से, इतनी ही लगती है, ये कम है फ़ीस। जबकि कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जैसे आठ हज़ार में हो जाता है, दस हज़ार में हो जाता है, जैसे कालिंदी हो गया, दस हज़ार में आपकी नॉर्मली हो जाएगा वहाँ पे एडमिशन दस हज़ार के अंदर, ठीक है। लेकिन तीस हज़ार कहाँ पे, सत्ताईस, साढ़े सत्ताईस हज़ार जब मैंने अप्लाई करा था, मैंने एडमिशन आपसे दो साल पहले लिया था, हिंदू कॉलेज के अंदर मुझे लेना था, मेरा नेम आ गया था, लेकिन मैंने फ़ीस की वजह से नहीं लिया क्योंकि उस कॉलेज की, हिंदू कॉलेज की फ़ीस थी स्पेनिश लैंग्वेज में साढ़े सत्ताईस हज़ार, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये फ़ीस, इस वजह से मैंने एडमिशन नहीं लिया था। ये एक नॉर्मली फ़ीस रहती है, ठीक है, मैंने आप लोगों को बता दिया, आप लोग समझदार हो, बाकी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। मैंने जो है particular part time foreign language course की वीडियोस बना रखी है, वहाँ पे कट ऑफ बता रखी है, वहाँ पे आपको प्रोसीजर बता रखा है, अप्लाई कैसे करते हैं, तो वो आप जाकर प्लेलिस्ट जाकर चेकआउट कर सकते हो, आपको जिस कॉलेज में part time foreign language course करनी है, ठीक है। मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है एडमिशन करके, ए, मतलब ऐसे करके बना रखी है, part time foreign language course admission 2022, ठीक है, आप लोग चेकआउट कर लो। Admission Procedure क्या है? Admission Procedure में देखो, student wishing to pursue a part time course in French, German, Italian और स्पेनिश, और भी लैंग्वेजेस हैं यहाँ पे, ठीक है, संस्कृत भी है, संस्कृत यहाँ पे आपकी सेंट स्टीफन कॉलेज करवाता है, ठीक है, बहुत बहुत लैंग्वेजेस हैं। Offered at any college should directly contact the college concern. देखो यहाँ इन्होंने बोला है आपको कॉलेज ही यहाँ पे एडमिशन होगा, कॉलेज। अब एक चीज़ मैं और बता दूँ, कॉलेज कंसर्न का मतलब ये है, पहले जैसे आप ड्यू यूजी कोर्सेज के अंदर एडमिशन लेते हो तो आपका एक सेपरेट पोर्टल होता है जो ड्यू का ही बनता है, फिर आपको कॉलेज अलॉट होते हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है, ड्यू के अंदर जो है part time foreign language course जो है तीस से ज़्यादा कॉलेजेस हैं, मतलब बीस से ज़्यादा हैं, लेकिन मैं तीस मान लेता हूँ। अब इन तीस कॉलेज के अंदर आपको अगर एडमिशन लेना है तो आपको पर्टिकुलर सबके सेपरेट पोर्टल पर अप्लाई करना होता है, ठीक है। अब ऐसा मत सोचना कि मैं ड्यू के अंदर अप्लाई कर रहा हूँ, नहीं, आपको हंसराज जाना है, हंसराज के पोर्टल पर अप्लाई करना होगा, हिंदू जाना है, हिंदू के पोर्टल पर अप्लाई करना पड़ेगा, उसकी कॉस्ट अलग आती है। हर कॉलेजेस की रजिस्ट्रेशन चार्जेस पचास से लेके पाँच सौ तक होते हैं। सेंट स्टीफन पाँच सौ रुपये लेता है, ज़्यादा लेता है ये, ठीक है, लेकिन जो है पचास रुपये हंसराज में पचास रुपये रजिस्ट्रेशन चार्जेस होते हैं, हिंदू कॉलेज में सौ हो गए, ज़्यादातर कॉलेज में सौ रुपये होती है रजिस्ट्रेशन चार्जेस, ठीक है। तो ये आपको पर्टिकुलर कॉलेज की वेबसाइट पे मिल जाएगा। जब Admission Start होंगे तो मैं पर्टिकुलर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, don't worry.
Application on the prescribed form should be submitted by the prescribed date and timing along with, ये वही है बेसिकली जो कॉलेज अगर आपको बोल रहा है कि इस डेट को आपका फॉर्म सबमिट हो जाना चाहिए तो उस डेट को फॉर्म सबमिट कर देना। और यहाँ पे इन्होंने ये देखो चीज़ लिख भी रखी है यहाँ पे, forms should be filled separately for each course, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को बता दिया, आपको ईच कोर्स एंड कॉलेज भी है यहाँ पे, आपको जिस कॉलेज में जाना है उसका सेपरेट फॉर्म फिल होता है, आपको जिस कोर्स के अंदर जाना है, आपको जर्मन भी करनी है स्पेनिश भी करनी है। अभी तो आपका मेरिट में नेम नहीं आया ना, आप करना चाहते हो दोनों में से किसी एक लैंग्वेज में आ जाए तो फिर यहाँ पे आपका फ्रेंच के लिए अलग भरो फीस, जर्मन के लिए अलग फ़ीस भरो, पचास पचास रुपये हंसराज में ऐसा हिसाब है, ठीक है। बाकी कुछ कॉलेज ऐसे हैं जो आप एक साथ भर सकते हो तीन चीज़ें, ठीक है। अब देखो काफ़ी बच्चों के मन में सवाल है एडमिशन कब स्टार्ट होंगे। एडमिशन जो है यहाँ पे टेंटेटिव है जुलाई अगस्त, ये मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ, मैं भी बता रहा हूँ जुलाई अगस्त से एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि जो लास्ट ईयर थे वो अगस्त से स्टार्ट हो गए थे एडमिशन, ठीक है। इस साल थोड़ा जल्दी होने के स्टार्ट की संभावना है, क्योंकि डीयू ने काफ़ी कह रखा है कि एडमिशन, क्योंकि आपको मैं बता दूँ काफ़ी बार ऐसा होता है जनवरी तक एडमिशन होते हैं part time foreign language course के अंदर, ठीक है। तो बच्चों के मई के अंदर एग्ज़ाम हुए थे, तो कहीं ना कहीं एक साल का जो आपका फ़ी, मतलब एक साल का जो टाइम होता है कोर्स का, वो घट जाता है। इस वजह से कहीं ना कहीं जुलाई अगस्त से संभावना मानी जा रही है एडमिशन स्टार्ट होंगे। लेकिन मैं बता दूं हर कॉलेज का अलग-अलग हिसाब होता है, किसी कॉलेज में अगस्त से स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे, हो सकता है हंसराज स्टार्ट कर दे, हो सकता है हिंदू स्टार्ट कर दे, लेकिन अगस्त से स्टार्ट होना चालू हो जाता है, ठीक है। अगस्त से स्टार्टिंग होती है, ये नवंबर दिसंबर तक चलता रहता है, क्योंकि सबका अपना अपना डिपेंड करता है। आप, आप हिंदू के अंदर अप्लाई करना चाह रहे हो तो हिंदू कॉलेज कब फॉर्म आउट करेगा ये उस पर डिपेंड करता है। ज़रूरी नहीं कि वो अगस्त में ही फॉर्म निकाल दे, सारे कॉलेज एक साथ नहीं निकालते, वो अपने टाइम के अकॉर्डिंग निकालते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखना। अब यहाँ पे कट ऑफ के लिए देखो मैं आपको अपना बता दूँ, कट ऑफ के लिए तो आप लोग भाई प्रीवियस ईयर की ना वीडियो देख लो, कट ऑफ मैंने उसमें अच्छे से बता रखा है। कट ऑफ अच्छे से क्या मतलब मैंने उसमें बता रखा है कि ये कट ऑफ आ गई हंसराज की, पहली कट ऑफ, दूसरी cut off, first cut off हर कोर्स के हर कॉलेज के अंदर बना रखी, तो आप जाकर चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि मैंने फर्स्ट कट ऑफ के ऊपर पर्टिकुलर वीडियो बना रखी है उसमें, ठीक है। जिस जिस कॉलेज की है, जिस जिस कॉलेज में part time foreign language course होता है, ठीक है। बाकी जो सेकंड कट ऑफ है कुछ कोर्सेज में मैंने बना कुछ कॉलेज की बना रखी है, थर्ड और fourth and fifth six seventh इन सब की नहीं बना रखी थी मैंने, इन, इन सब की जो अपडेट है वो इंस्टा पे ही दी थी, ठीक है। तो आप वेबसाइट चेक कर लेना है उनके लिए। पर बाकी अगर आपकी कोई क्वेरी है part time foreign language course के रिगार्डिंग तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है।